हलो फ्रेंज आप सबी का स्वागत है एक नए वीडियो में फ्रेंज इस वीडियो में बात करने वाला आपके पास भी गूगल पिक्षल फोन है तो उसको आप रिसेट कैसे कर सकते हैं आज की वीडियो में यही बात करने वाला हूँ Google Pixel 7 है 7 Pro है 6 6 Pro 6 है कोई भी हुए उसको आप easily reset कर सकते हैं चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे तो सबसे पहले आपको setting में जाना होगा setting में जाने के बाद आपको कुछ type का interface दिखेगा ठीक है friends तो जैसे setting में जाएंगे तो आपको यहाँ पे उपर के तरफ स्क्रोल करना है और सबसे पहले आपको यहाँ पे password and security पे password and account पे क्लिक करके आपको चेक करना है कि Gmail ID तो नहीं login है Gmail ID login होगा तो आप इस पे क्लिक करके आप remove कर सकते हैं उसको ठीक है यहाँ पे जो भी Gmail ID होगा वह यहाँ पे दिख जाएगा उस पे क्लिक करेंगे तो remove करने का option आ जाएगा ठीक है setting पे क्लिक करके तो remove कर लीजेगा logout हो जाता है यहाँ से ठीक है और Google account Gmail ID को एक ही चीज को बोलते हैं तो इमने डेट रहे हैं कर लीजेगा ठीक है इसके बाद setting में जाना है आपको इस टाइब के इंट्रोपेश दिखेगा reset option इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इस वाले options पे क्लिक कर देना है अगर आपके फोन में lock लगा होगा तो आप इस तरीके से खोल इस पे क्लिक करना है तो आपके lock खोलने के लिए बोलेगा otherwise पहले से खोला होगा तो आपको इस टाइब को option आएगा आप दुबारा से इस पे क्लिक कर देंगे और आपका device है reboot होना सुरू हो जाएगा और कुछी सेकेंड में आपका device है जो की reset होकर के ready हो जाएगा तो थोड़ा सा wait करते हैं और देखते हैं इसको कितने देर में reset हो जाता है तो जब तक चैनल को subscribe और वीडियो को like कर दीजेगा साथ में घटी को option आए तो उसे भी click कर दीजेगा ताकि आपको latest वीडियो का update मिलता रहे तो थोड़ा सा wait करते हैं अब यहाँ पे finally हमारा device है जो की reset हो नहीं वाला है तो थोड़ा सा wait करते हैं उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे setup करते हैं ठीक है friends आज की वीडियो में यही सब बात करने वालाओ और थोड़ा चैनल को subscribe कर लिजेगा क्योंकि मैं आपको ऐसे interesting वीडियो लेकर के आता रहता हूँ आपको value provide कर आता हूँ वीडियो के मादम से तो आपका फर्ज बनता है कि subscribe करें और हमें भी motivate करें ठीक है ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए तो आपको इस type का interface दिखेगा तो आपको यहाँ पर क्या करना है इस पर क्लिक कर देना है setup करने के लिए क्योंकि reset करने के बाद आपको setup करना जरूरी होता है उसके बाद इस पर क्लिक कर दीजिए यहाँ से उसके बाद offline setup पर क्लिक कीजिए continue पे क्लिक कर दीजे और यहाँ पे आपको इस टैप का interface दीखेगा ठीक है तो आपको यहाँ से इस पे क्लिक कर देना है उसके बाद जो भी data यहाँ पे दिखता है उन सब को off करतीजे जो settings बगेरा होता है अगर जरूरत है तो आप on कर लिजेगा उसके बाद यहाँ पे skip पे क्लिक कर दीजे और यहाँ से ok कर दीजे जैसे यहाँ से आप ok करेंगे तो यहाँ पे android setup होना शुरू हो जाएगा skip पे दुबारा option आ जाएगा swipe down कर दीजे और आपका जो phone है और easily reset हो चुका है तो guys वीडियो पसंद देते लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और setting में जाके मैं आपको दिखा देता हूं कि आपको यहाँ पे photo and video 0000 दिख रहा होगा यानि कि fully reset हो गया और यहाँ पे storage भी fully आपको दिख रहा होगा तो मैंने आपके सामने ही reset किया है और इसको बताया कैसे करते है